हर्याना में अगर आपको लगता है बिल्डर के खिलाफ कमप्लेंट करना काफी मुश्किल है तो आज का शोड आपके लिए है क्योंकि आज मैं आपको ये बताऊंगी है अगर किसी एजन के खिलाफ कैसे कमप्लेंट करनी है आपको कोई भी एड्वोकेट हार करने की जुरूत नहीं है इसके लाव आपको किसी एजनसी की जुरूत है थोड़ा सा समय लगेगा लेकिन हां बिल्कुल आसान है रहरा ने इसको बिल्कुल आसान बना दिया है बहुत सारे लोग कंपेंट कर रहे हैं कि यह काफी मुश्किल प्रोसेस है चलिए आपको बताती हूं कैसे करना कंप्लेंट का जो सिस्टम है वह बहुत ही सरल है पहले चीतों समझने होगी कि ऑथोर्टी के सामने एडवोकेट का पेस होना अवश्यक नहीं है पहले जो रेगुलेशन्स बने हुए थे उन रेगुलेशन्स में बहुत ज् एड़ जो तरीका था उस तरीके में परिवर्तन लेकर गया है और परिवर्तन क्या है कि एक तो जो अथि है यदि वो खुद उस कंप्लेंट को बरना चाहे तो उस कंप्लेंट को वो पंदरा से बीस मिड़ में पूरा की पर सकता है गूगल हमपेज का आएंगे अगे अग औरador के नाँगे ई किसी भी इलाखे में कबेंट करना चाहते हैं तो आप अपने प्रोज्जेक्ट को कम्प्रीट करते ही आप फ्लाइट coronavirus हें या फिर आप किसी भी तरह की कोई आपको cheating की गई है builder द्वारा हारी complaints इसी तरह की सभी complaints जो है हर्याना रियडरा 25 अंधर आउएंगी आप देख सकते हैं दो आइकन हैं यहाँ पर लेकिन अगर आप किसी भी तरह का compensation चाहते हैं, rent पे कर रहे हैं, या फिर आपको किसी भी तरह का mental harassment हुआ है, या आपको किसी भी तरह की कोई भी compensation की bang है, जिसमें facts और evidence लगेंगे, उसके लिए आपको यहाँ पर educating officer में click करना है, अगर आप authority के under complaint करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे कि registration of the complaint with authority आएगा, अब यहाँ आपको नाम डालना है, मिसाल के तोर पर हम यहाँ पर नाम डाल रहे हैं, हम ऐसी कोई random name डाल रहे हैं, आपको अपने पूरी यहाँ पर details सही देनी है, यहाँ आपको address दाना है, complaint number generate कर दिया जाएगा, project type पे जाना है, registered है या अगर आपका project registered है, तो आपको यहाँ पर यह देना है, आपको सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टर डालना था, गुरूग्राम डालना है, और यहाँ पर आपको रहे जा, builder मैंने डाला है, और यहाँ आपके पास पूरी की पूरी information और यहाँ पूरा का पूरा मैंने यह भरा है कि मेरा advocate represent करेगा, या मैं जो है self खुद से ही इसको pursue करूंगी, register करवा लेंगे अपनी complaint note, complaint number आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपको हर्याना की इस website पर ही आप देखेंगे, कि proceed to payment का एक link है, आप इस link पे click करेंगे, कॉनसे year का है, उसके बाद आप यहाँ देखेंगे, capture लगाएंगे, आप payment gauge पे आगया है, अब आप debit card, credit card या आप online net banking के थ्रू भी इससे payment कर सकते हैं हम लोग L.O.T. के लिए समय समय पर awareness cap लगाते हैं, उनको जदी complaint वरने में कोई दिक्कत आ रही है, तो हमारी है की help desk है, उस help desk पर जो officer है, वोने complaint वरने का तरीका सिखाते हैं कंप्लेंट दायर करने का सिस्टम online है, L.O.T. जो है, सबसे पहले उसको एक कंप्लेंट नमबर लेना होता है, जिसमें उसे दो से तीन मिनट में ले सकता है, रूल्स में दो फारम दिये हुए है, एक फारम है कंप्लेंट तु दी अथारिटी, जो केते हैं C.R.A. और एक फ कंप्लेंसेशन के लिए जो डॉकुमेंट और एविडेंस भाड है वह डिफरेंट है, जो फेक्टर जिरफर दिए किया जाना है वह डिफरेंट है, झांप्लेंट छोड कर ले कि बाकि जितने भी सारे रिलीव हैं अब आपको एक पॉर्म एक form है यह form आपको पूरा फिल करना है इस form को आप ताइब करवा सकते हैं आपको एक file दिखाना चाहूंगी आप यह file देख सकते हैं कि हर्याना में किस तरीके से complaint को register किया गया है यहां आपने date of filing डाला है कि नवेंबर में इन्हों complaint रिजिस्टर की है इसके अलावा यहां पर complaint number जो हमें online complaint मिली है जो number दिया गया है वो नमबर यहां पर हमें फिलकर complaint का नाम लिखेंगे यह respondent का लिखेंगे अगर आप खुद से भर रहे हैं तो आपको यहां पर अपना ही नाम डालना है अगर आपको कोई एड्वोकेट हायर किया है तो आपको यहां पर एड्वोकेट की पूरी details देनी है को facts के base पर आपको allotment letter आपको लगाना होगा आप इसमें अगर यह बताएंगे कि बिल्डर ने कोई change किया है school था और school नहीं है ऐसी कोई अगर complaint है तो उसके भी सारे documents यानि कि documents जो facts को reveal करेंगे जो evidence है वो इसमें लगाने बेहत जरूरी है तो जो भी हमें relief चाहिए वो relief हमें यहां पर पूरा लिखना है कि मैं यह चाहता हूं कि मुझे refund किया जाए और साथ में मुझे possession दिया जाए मुझे इतने interest के साथ refund मिले इस सारी चीजें आपको इसमें भरनी है 7 number आप देख सकते हैं complaint not pending with any other court यानि कि आपका कोई भी जो case है वो NCLT, NCDRC में नहीं चल रहा है वो सारी आपको यहां पर details देनी है verification यहां पर आपको करना है और सारे के सारे जो documents है वो आपको इसमें लगाते चले जाने हैं यहां पर evidence लगने शुरू हुए है so that कि यहां पर आपको कोई दिक्कत ना हो कि यहां fact यह बुला गया है और यह fact यहां दिखाया जा रहा है offline अगर आप offline 1000 रुपे की fees जो है वो जमा करना चाते है तो आपको एक demand draft बनवाना पड़ेगा और वो यहां पर वो भी जमा किया जाएगा three copies यानि कि एक copy जो आप हर्याना रेरा में गुडुग्राम में यहां जमा करेंगे दूसरी copy भी यहीं देनी है जो respondent के पास जाएगी और तीसरी copy जो है वो भी आपको यहीं deposit करने है जो आपके educating officer या फिर authority के purpose पे purpose से यूज की जाएगी यानि कि तीन copy के अलावा पूरे set की तीन copy के अलावा आपको कहीं और copy नहीं देनी है एक copy चाहे तो आप अपने लिए रख सकते हैं जो भी आप यहाँ पर documents दे रहे हैं वो सारे आपसे self attested होने चाहिए अब cd यह आप cd देख सकते हैं यहाँ पर जो आपकी file है वो पूर या फिर dvd में डाला जाएगा और वो यहाँ पर इसके साथ इस तरीके से लग जाएगी ध्यान में रखना है कि अगर आपकी problem authority भी है और compensation department से भी है तो पहले आपको सिर्फ और सिर्फ authority की complaint से refund का order लेना है उसके बाद आप compensation के लिए जो है वो आप apply करेंगे वही पूरा process होगा लेकिन पहले आप compensation में चले जाएं वैसा नहीं होगा फिर आप वहाँ जाएं आपको पहले जो है अगर आप compensation भी चाते हैं तो पहले आप authority का matter resolve करवाएंगे उसके बाद आप जो है educating officer के पास अपने compensation के लिए जा सकते हैं एक चीज इसमें मैं आपके लिए add कर देती हूँ कि आपके पास educating officer या फिर authority किसी के पास से भी कोई भी order आया है उसके लिए आपको execute भी करवाना पड़ेगा यानि कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आप देखिए कि registration of execution पर आपको जाना है यहाँ आपको execution जो है complaint type देना है फिर से वही process है पूरा का पूरा आप उसको फिल करेंगे और अपना order यहाँ पर आसानी से execute भी करवा पाएंगे यह process भी इसलिए करना जरूरी है क्योंकि order तभी execute हो पाएगा तो step by step मैंने आपको पूरा process समझा दिया है process काफी आसान है documents आपको सारे लगाने है तो इस वीडियो पर like, share, comment करना ना भूले मुझे Twitter पर Instagram पर और साती Facebook पर भी follow जरूर करें मैंने अपना handle लीचे दिया है thanks to watching property matter